हमारे एक प्रचनाकार हैं मिश्टर रवी यादव जिन्होंने कुछ लाइन्स करोना नामक वाइरस के माहूल में जो है भेजी थी तो चूंकि मैं कलाकार हूँ तो मैं अपने भाव के माध्यम से ये कविता आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज ये देश दुनिया को जागरू करने में आप इसका उप्योग कर सकते हैं थैंक यू ये कविता देश के हर बर्दी और वर्ग को समर्पित करता हूँ जैहिंद आओ हम भी बरसाएं पत्थर चलो पत्थरों से भरले मुठिया चलो हम भी कचले मुठिया आओ हम भी बरसाएं पत्थर उथो की पत्थर मारो इस महामारी को जो नहीं मरे तो नहीं बचेगी कौम हमारी मगर निशाना पत्थर का क्यूं बने चिकल सक जो देश बचाने निकले हैं इनका तो अभिनंदन हो इनका आभार हो जहाँ जहां से बुज़रें इनकी जैजेकार हो अगर बर्साने पत्थर हैं तो आओ फोड़े घ्रणा और दोईश का सर तो आओ थोड़े घ्रणा और दोईश का सर आओ हम भी बर्साने पत्थर आओ पत्थर से फन कुछले हम नफरत वहशत अफवाहों के तूफानों का कैसे खून बहा सकते हैं मानवता के रक्षक बीर जवानों का कैसे खून बहा सकते हैं हम मानवता के रक्षक बीर जवानों का हमें छुपाकर घर के अंदर जो महमारी से लड़ते हैं कैसे कर्ज चुपाएंगे हम इस वर्दी के अहसानों का कैसे कर्ज चुपाएंगे हम इस वर्दी के अहसानों का जब इश्वर के दर पर भी इनसान की खातिर ताला है तब इस वर्दी ने आगे बढ़कर पूरा देश समहला है अपना बदलो तंग नजरिया और ये बदलो तंग नजर आओ मिलकर बरसाएं पत्थर आओ हम भी बरसाएं पत्थर सुबह सुबह जो जाड़ों लेके सडकें सडक गुहार रहे राशन सबजी की बोरियां जो ड्राइवर उतार रहे सच में सचे मानव हैं ये मानवता का कर्ज उतार रहे हमें भूमिका तै करनी है हमें भूमिका तै करनी है अब हमको क्या करना है हमें भूमिका तै करनी है अब हमको क्या करना है अपने रक्षत पर ही हम ले अब जो करते जाएंगे अपने रक्षत पर ही हम ले करते जो हम जाएंगे दुनिया भर में हम सब मूरख ही कहलाएंगे विश्व गुरू गर बनना है फिर विश्व गुरू गर बनना है फिर तो करो फते इस दुश्मन पर विश्व गुरू गर बनना है फिर तो करो फतह इस दुश्मन पर इस तूफा से ऐसे निप्टें देश बने एक मील का पत्थर आओ बरसाएं पत्थर आओ बरसाएं पत्थर